क्वेश्चन नंबर थर्ड में आपके पास तीन सेट हैं ए बी सी। ए में तीन एलिमेंट है वन टू थ्री, बी में थ्री फोर और जो सी है उसमें four five six. Find A multiply B intersection C. तीन सेट दे रखे ए बी सी। क्या करना है कि ए का कार्टेशियन प्रोडक्ट करना है बी इंटरसेक्शन सी के साथ। तो हम पहले क्या निकालेंगे, बी इंटरसेक्शन सी निकालेंगे और फिर उसका कार्टेशियन प्रोडक्ट ए का किसके साथ, बी इंटरसेक्शन सी के साथ। ये जो सेट आएगा कार्टेशियन प्रोडक्ट में एलिमेंट आते हैं ऑर्डर्ड पेयर के तरीके के, तो इसमें जो एलिमेंट आएंगे किसके तरीके के आएंगे, ऑर्डर्ड पेयर के तरीके के। अब पहले क्या निकाले, बी इंटरसेक्शन सी। इंटरसेक्शन का मतलब बी और सी दोनों में हो। बी है थ्री फोर और जो सी है फोर फाइव सिक्स, तो इनमें कॉमन एलिमेंट क्या है फोर, तो इनका जो इंटरसेक्शन हो क्या जाएगा फोर। अब हमारा सेट ए है वन टू थ्री, इसका कार्टेशियन प्रोडक्ट करना है फोर के साथ, A multiply B intersection C. क्या करेंगे, वन टू थ्री इसका मल्टीप्लाई फोर के साथ, वन का फोर के साथ ऑर्डर्ड पेयर, ये फर्स्ट एलिमेंट, फिर टू का फोर के साथ, थ्री का फोर के साथ, तो ये आ जाएगा आपका A multiply B intersection C. इसके सेकंड पार्ट में क्या करना है कि बी यूनियन सी है, तो आप पहले क्या निकालेंगे, बी का यूनियन सी के साथ, वो क्या आएगा थ्री फोर फाइव सिक्स। फिर ए का मल्टीप्लाई करना है थ्री फोर फाइव सिक्स, मतलब जो बी यूनियन सी आया है उसके साथ। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, इफ ए जो सेट दे रखा क्या है कि X such that X belongs to W, मतलब जो ए के एलिमेंट है एक्स वो कहाँ से बिलोंग कर रहे हैं, डब्ल्यू से, डब्ल्यू मतलब सेट ऑफ होल नंबर्स। और कंडीशन क्या है कि एक्स लेस देन टू, भाई क्या कहा है होल नंबर, होल नंबर जीरो से शुरू, और कह रहा है जो एक्स की वैल्यू है वो कितने से छोटी, दो से छोटी, तो होल नंबर में दो से छोटे क्या आएंगे, जीरो और वन। तो जो आपका ए सेट हो क्या आ जाएगा जीरो और वन, इसमें दो एलिमेंट हो जाएंगे। बी है X such that X belongs to natural, यहाँ था होल नंबर, यहाँ जो एक्स इसके बी के एलिमेंट कहाँ से, नेचुरल नंबर से। कंडीशन दे दी X greater than one and less than five. अब ग्रेटर देन वन क्या आएगा टू और लेस देन फाइव, तो क्या आ जाएंगे टू थ्री फोर, ये आ जाएंगे सेट बी में एलिमेंट। अब आपको निकालना है A multiply B union C, और आपको सी सेट दे रखा है थ्री और फाइव। आप क्या निकालेंगे, बी का यूनियन सी के साथ और फिर ए का मल्टीप्लाई कर देंगे उस बी यूनियन सी के साथ। फिफ्थ नंबर क्वेश्चन है ए बी सी तीन सेट हैं और आपको क्या दिखाना है कि A multiply B intersection C equal to A multiply B intersection A multiply C, कि लेफ्ट और राइट साइड दोनों कैसी होंगी, इक्वल होनी चाहिए। तो आप ये चीज़ तो कर लोगे, जैसे थर्ड क्वेश्चन में क्या था, A multiply B intersection C, यहाँ क्या करना है, ए का मल्टीप्लाई किसके साथ, बी के साथ, ये कोई नया सेट आएगा, फिर उसका इंटरसेक्शन करना है ए मल्टीप्लाई सी के साथ। तो हम पहले क्या निकालेंगे, ए मल्टीप्लाई बी, ए का मल्टीप्लाई बी के साथ करेंगे तो ये आएगा one two one three one four two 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 three two four three two.
थ्री थ्री और थ्री फोर, ये आ जाएगा ए मल्टीप्लाई बी। इसी तरीके से हम निकालेंगे ए मल्टीप्लाई सी, ए का मल्टीप्लाई सी के साथ, जैसे वन फोर वन फाइव इस तरीके से ये दोनों सेट आ गए। अब इनका क्या करना है, इंटरसेक्शन। इंटरसेक्शन मतलब इसके और इसके कॉमन एलिमेंट। अब कॉमन क्या आते हैं दोनों में, एक तो आता है वन फोर, एक आता है टू फोर, एक थ्री फोर। ये आ जाएगा आपका A multiply A multiply B intersection A multiply C. ये आ गई आपकी राइट साइड। आपको ऐसे ही लेफ्ट निकालनी और दोनों कैसी होनी चाहिए, इक्वल होनी चाहिए। जिसके आगे के क्वेश्चन है सिक्स सेवन्थ और एट्थ, वो सेम ऐसे ही है। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है, A and B are two sets given in such a way that A multiply B contains six element. A और बी दो सेट हैं और जिनका कार्टेशियन प्रोडक्ट उसमें एलिमेंट आते हैं six. If three elements of A multiply B, भाई इसमें कितने एलिमेंट बता रखे हैं, टोटल सिक्स बता रखे हैं और आपको तीन दे दिए, क्या one three two five and three three. कह रहा है कि find its remaining elements. Total छः हैं, आपको तीन दे दिए और कितने निकालने हैं, तीन बाकी के जो बचते हैं वो निकालने हैं। अब देखो जो ए मल्टीप्लाई बी है, ए मल्टीप्लाई बी, तो जो इसके ऑर्डर्ड पेयर जितने भी हैं इनके जो पहले एलिमेंट है वो कहाँ से बिलोंग करेंगे, सेट ए से, और जो दूसरे वो कहाँ से आएंगे, सेट बी से, क्योंकि हमारे पास क्या है, ए मल्टीप्लाई बी है। अगर ये कहता है कि बी मल्टीप्लाई ए, तो पहले कहाँ से होते, बी से होते और दूसरे ए से होते, लेकिन क्या कहा है, ए मल्टीप्लाई बी, तो वन टू थ्री कहाँ से आएंगे, ए से आएंगे, और थ्री फाइव कहाँ से आएंगे, बी से। तो ए मल्टीप्लाई बी में कितने एलिमेंट है, छः, तीन अपने को दे दिए और तीन निकालने हैं। तो जो पहले वो किससे हैं, ए से हैं वन टू थ्री, और जो बी है वो क्या आया, थ्री फाइव। अब हमें क्या निकालना है, ए मल्टीप्लाई बी तीन थे और तीन और निकालेंगे तो क्या आएगा, पहला आएगा वन थ्री वन फाइव, फिर आएगा टू थ्री और टू फाइव, फिर आएगा थ्री थ्री और थ्री फाइव, ये हो जाएंगे आपके छः एलिमेंट। क्वेश्चन नंबर टेंथ में है if A subset of B, ये आपको दे दिया कि ए है सबसेट बी का, ऐसा कहा कि अगर ऐसा होता है तो prove that A multiply C subset of B multiply C for any set C. आपके पास कोई भी है सेट सी और साथ में क्या दे दिया कि ए सबसेट है बी का, अगर ऐसा है तो क्या होगा, आपको प्रूव करना है A multiply C subset of B multiply C. हमें इस चीज़ को इसका सबसेट दिखाना है, तो इसके एलिमेंट हम किस में दिखा दें, इसमें, तो ये सबसेट आ जाएगा ए मल्टीप्लाई सी किसका सबसेट आएगा, बी मल्टीप्लाई सी का। जैसे हम सेट वाले में करते थे कि इसके एलिमेंट कहाँ दिखा देते थे, इसमें दिखा देते थे। तो क्या करेंगे, ये आपका सॉल्यूशन है A subset of B, A है सबसेट बी का। अब कोई एलिमेंट ले लेते हैं। अब देखो हमारे पास जो ए मल्टीप्लाई सी है इसमें जो एलिमेंट आएंगे ऑर्डर्ड पेयर के तरीके के आएंगे, तो हमने ले लिया let A B be any element of A multiply C. जब हमारे पास सिंगल सेट होता था तो हम क्या लेते थे, एक्स वाई या ए बी कोई भी एलिमेंट, लेकिन यहाँ क्या है, क्रॉस मल्टीप्लाई है, कार्टेशियन प्रोडक्ट है, तो हम क्या करेंगे, ऑर्डर्ड पेयर लेंगे, तो A B belongs to A multiply C. अब देखो ए मल्टीप्लाई सी से है ए बी, तो जो स्मॉल ए कहाँ से, सेट ए से, और जो बी है वो कहाँ से आएगा, सेट सी से। तो क्या इंप्लाई करेगा, A belongs to capital A, मतलब जो स्मॉल है पहला एलिमेंट सेट ए से, दूसरा सेट सी, सी से।
अब देखो ए है वो किसका सबसेट है, बी का है, तो जो एलिमेंट ए में है वो कहाँ होंगे, बी में भी होंगे। तो जी आपका स्मॉल ए कहाँ बिलोंग करेगा, बी से करेगा। एंड ये भाई बी है जो आपका स्मॉल बी एलिमेंट ये कहाँ से है, सी से है। तो ए बी कहाँ से बिलोंग करेगा, बी मल्टीप्लाई सी से बिलोंग करेगा। ए बी आपने ए मल्टीप्लाई सी से लिया था और इसमें दिखा दिया, तो ये इसका सबसेट आ जाएगा।